Rahul Saini ji, आपका स्वागत है Chat with Surender Vats में।
Thank you Surendra
आ, मैं बहुत प्रभावित हूँ आपसे, आ, जिस प्रकार का Mission आपने छेड़ा हुआ है। हमने एजुकेशन लिटरेसी की तो बातचीत सुनी है, तो Financial Literacy मेरे लिए भी और हमारे व्यूअर्स के लिए भी एक नया शब्द है, तो इसके बारे में थोड़ा बताइए कि Financial Literacy क्या है।
सर, बेसिकली जैसे हम एजुकेशन लेते हैं, बारह साल मैं स्कूल में जाता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, उसके बाद तीन साल ग्रेजुएशन या कहीं चार साल की ग्रेजुएशन, फिर दो साल की पोस्ट ग्रेजुएशन, तो लगभग लगभग बारह, चार और दो, लगभग अट्ठारह, सत्रह अट्ठारह साल वो फॉर्मल एजुकेशन लेने में लगते हैं।
राइट, राइट, हम्म, राइट,
एजुकेशन के बाद भी हमारा ये मकसद होता है कि हमें कहीं अच्छी जॉब मिले, राइट, और या फिर मैं कोई बिजनेस करूँ।
हम्म,
तो मकसद हमारा ये हो जाता है कि मैं एक ऐसा काम करूँ जिससे मैं पैसे कमाऊँ और मेरा घर भी चले और शायद मैं कुछ प्रोडक्टिव काम कर सकूँ, राइट।
राइट, बिल्कुल सही सर।
तो मेरी लाइफ में भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैंने एमबीए किया है यूके से और एमबीए करने के बाद भी मुझे पैसा कमाने के लिए ही लगना है।
अच्छा,
तो 17-18 साल की एजुकेशन के बाद भी हमें पैसा कमाने में ही लगना है, परंतु उस पूरे एजुकेशन में कहीं पर भी पैसे को कैसे मैनेज करें ये नहीं पता।
हम्म हम्म, राइट राइट,
अब समझिए, जस्ट इमेजिन तेंदुलकर या फिर विराट कोहली, अगर वो सत्रह साल या फिर बीस साल के बाद बैट पकड़ता और खेलना शुरू करता, क्या वो तेंदुलकर या विराट कोहली बन जाता क्या?
हम्म, राइट, नहीं नहीं, बिल्कुल सही है।
इसका मतलब उसने तीन साल चार साल की एज से ही खेलना शुरू किया और बार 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 खेलता रहा खेलता रहा, इतना अच्छा बन गया कि आज वो विदेशों में भी नाम है, हमारे देश का हर जगह नाम रोशन कर रहे हैं।
हम्म, राइट,
इसका मतलब ये है कि आप एक ही काम को बहुत दिनों तक करते हैं तब जाके आपको उसमें एक्सपर्ट बनते हैं।
हाँ,
तो मुझे ये समझ के और जान के बड़ा अचंभा महसूस हुआ कि एजुकेशन के बाद भी पैसे में ही लगना है, पर पूरी एजुकेशन में कहीं पर भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट की कोई भी एजुकेशन नहीं है।
हम्म, हाँ, हाँ, बहुत खूब,
इसका मतलब Financial Literacy कुछ है ही नहीं जो कि रियल लाइफ में आपको आने ही वाली है, ज़रूरत पड़ने ही वाली है।
ग्रेट,
तो वो एक बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए। और उसी उसी के ऊपर एक मैंने अपनी, मतलब मेरी ये सोच है कि it's not the choice of any country to have the financial literacy, it's not the choice, it's the necessity for any country to have the financial literacy.
हम्म hmm, sir मैंने ग्रेट।
हाँ जी।
सर, हमारे देश में तो एजुकेशन की लिटरेसी का ही बहुत बड़ा अभाव है। आज हम गांव देहात में जाते हैं तो वहाँ भी एजुकेशन का जो लेवल है वो बहुत नीचे है।
जी जी।
तो हमारे देश में तो शायद इसकी और ज़्यादा आवश्यकता है। और इसको लेके आ, क्या देश में कुछ लोग काम कर रहे हैं, कुछ लोग आगे आ रहे हैं इस क्षेत्र में?
हाँ, देश में धीरे धीरे Financial Literacy की जागरूकता बढ़ती जा रही है। अ, कुछ लोग हैं जो इसको बढ़ावा दे रहे हैं, इवन काफ़ी कुछ ऑफिसर्स भी हैं जो इसको बढ़ावा भी दे रहे हैं।
अच्छा,
हाँ, जैसे मैं अगर नाम लूँ BSF के डीजी श्री के के शर्मा सर, उन्होंने Financial Literacy को बढ़ाने में बहुत बहुत मदद करी है, सारे जवानों के लिए बहुत बहुत मदद करी है उन्होंने।
हाँ। अच्छा। अच्छा, वहाँ पे मतलब उनको क्लासेस दी हैं आप लोगों ने?
हाँ जी, उनको क्लासेस उन्होंने अरेंज कराई, हमें बुलाया वहाँ पर। हम पूरे अलग अलग बॉर्डर्स पे जाते थे और अलग अलग मतलब हिंदुस्तान के सारे बॉर्डर्स पे मैं गया हुआ हूँ और हर जगह जाके हमने Financial Literacy स्प्रेड करी है।
ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सर।
हमें।
हमारे जवान जो इतना सब कुछ हमारे लिए करते हैं, जी जान देने के लिए तैयार रहते हैं, नेचुरली उनको इस बारे में शिक्षा देना बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छा काम आपने किया, थैंक यू सो मच.
डेफिनेटली।
दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा नया एपिसोड हर मंगलवार को रात्रि आठ बजे आ जाता है। हम लोग इसको लेके बहुत मेहनत करते हैं, एक टीम है इसके पीछे, बहुत सारा हार्डवर्क हम लोग कर रहे हैं। आपका सपोर्ट चाहिए, इसी प्रकार से आप सपोर्ट देते रहेंगे तो हम वो सारी जानकारी जो एक डायरेक्ट सेलर के लिए ज़रूरी है, डायरेक्ट सेलर के एक आम व्यक्ति के लिए ज़रूरी है, हम कोशिश करेंगे हम वो आपको प्रोवाइड करें। और जिस प्रकार आज हमने Investment पे थोड़ा बातचीत की, तो Direct Selling के अलावा, Direct Selling के स्पीकर्स के अलावा भी अगर आप चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट पे बात होनी चाहिए तो वो भी आप हमें ज़रूर बताइए। एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।